तो आपने YouTube पर एक चीज़ ज़रूर देखी होगी कि experiment वाले वीडियोस पर अगर आप देखते हो, आपका कुछ इंटरेस्ट है तो आपने एक चीज़ ज़रूर देखी होगी कि बहुत सारे लोग ग्लास में या फिर कटोरी में नमक डाल देते हैं, उसमें पानी डाल देते हैं, उसके बाद आपको एलईडी लाइट या फिर कोई भी लाइट जला करके दिखाते हैं। तो क्या ये सच में ऐसा होता है? तो इसी का परीक्षण आज हम करने वाले हैं, इसी का पूरा experiment करने वाले हैं कि क्या आखिर होता है या फिर नहीं होता। मुझे भी पता नहीं है कि होगा कि या नहीं होगा। मैंने भी वीडियोज़ देखे हैं तो वहाँ पर bulb जल जाता है, जैसे वो नमक डालते हैं, पानी डालते हैं और वो कोई भी bulb जला देते हैं। तो चलो इसका experiment करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पूरा पैकेट का पैकेट यहाँ पर नमक ले रखा है जो कि आपके सामने यहाँ पर रखा हुआ है, और यहाँ पर मैंने दो ग्लास भी रख ली हैं। तो चलो मैं experiment को कर कर आपके सामने दिखा देता हूँ कि आखिर नमक पानी से आपका bulb जल सकता है या फिर नहीं जल सकता। तो चलो सबसे पहले मैं ग्लास में, दोनों ग्लास में पानी थोड़ा थोड़ा सा डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं देखो पानी दोनों ग्लास में यहाँ पर भर लिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस पानी में आपको नमक डालना होगा। तो चलो यहाँ पर मैं पानी में नमक भी डाल, कि अभी मुझे भी नहीं पता कि ये experiment क्या होने वाला है, क्या ये वर्क करता है या फिर नहीं करता। तो सारा कुछ आपके सामने देखो मैं कर रहा हूँ। अगर ये वर्क करेगा तो भी अच्छी बात है और नहीं करेगा तो भी अच्छी बात है। चलो आपके सामने सारा कुछ करके आज इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दोनों ग्लास पर थोड़ा थोड़ा सा नमक यहाँ पर डाल दिया है। अब यहाँ पर आपको इस पर दोनों को थोड़ा सा, सबसे पहले तो मैं इसको मिला लेता हूँ, थोड़ा सा घोल देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छे तरीके से इसको मिला देता हूँ। हालांकि नमक पूरा पिसा हुआ था तो मिलाने की ज़रूरत है नहीं ज़्यादा, फिर भी थोड़ा सा मिला देता हूँ ताकि बॉटम में जाकर वो ना बैठ जाए। तो चलो इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा मिक्सचर कर देता हूँ। तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दोनों ग्लास पर नमक को मिक्सर मिला लिया है, पूरी तरह से इसको घोल दिया है। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हो दो ब्लेड है मेरे पास, तो दोनों ब्लेड को मैं एक एक वायर पर कनेक्ट कर देता हूँ और दोनों गिलास पर एक एक गिलास, मतलब अलग अलग गिलास पर इनको एक एक करके दोनों को डुबा देता हूँ। उसके बाद देखते हैं कि क्या इसमें करंट जनरेट होता है या फिर नहीं जनरेट होता है। इसको अच्छे से चेक करने के लिए यहाँ पर मेरे पास multimeter भी है, तो चलो मैं multimeter से भी आपको चेक करके दिखा दूंगा। तो चलो यहाँ पर मैं ब्लेड पर तार अच्छे से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ब्लेड में मैंने दोनों तार कनेक्ट कर लिए। तो चलो मैं एक एक करके यहाँ पर दोनों ग्लास में ग्लास में एक एक ब्लेड को डुबा देता हूँ। तो ये देखो यहाँ मैंने यहाँ पर डुबा दिया। अब यहाँ पर जो आपके सामने दो वायर निकलते हैं तो इसको मैं multimeter सबसे पहले आपको चेक करके दिखा देता हूँ। सकते हो जैसे मैं multimeter पर लगाता हूँ तो यहाँ पर हल्का सा करंट आ रहा है, मतलब ज़्यादा करंट नहीं आ रहा है। तो चलो इस पर लाइट लगा करके देख लेते हैं कि आखिर जलती है या फिर नहीं जलती। हालांकि करंट इसमें बहुत ही कम आ रहा है, देखो ज़्यादा तो नहीं आ रहा है लेकिन कुछ ना कुछ आ रहा है। तो चलो इस पर लाइट लगा के मैं कोई भी bulb लगा कर देख लेता हूँ कि जलता है या फिर नहीं जलता है, या फिर जो वीडियोज़ बने हुए हैं तो ऐसे ही पता नहीं कुछ चीटिंग करके जला देते हैं। चलो इसको लाइट लगा कर मैं आपको देख सकते हो मेरे हाथ में एक bulb है, आरबीजी bulb, यहाँ पर मैंने डेढ़ वोल्ट का लिया हुआ है।
यहाँ पर आप
तो यहाँ पर मैं जैसे टच करता हूँ तो हो सकता है प्लस माइनस उल्टा हो। चलो मैं एक बार उल्टा करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो मैं उल्टा करके भी यहाँ पर टच करता हूँ लेकिन यहाँ पर bulb का कुछ भी नहीं जल रहा, मतलब bulb एक भी ब्लिंकिंग नहीं कर रहा। और multimeter में भी आपने देखा कि बहुत ही कम ना के बराबर करंट जनरेट हो रहा है। तो इसका मतलब कि इस तरह से ये नहीं वर्क करता। आप इस तरह से अलग अलग नमक डाल करके और पानी डाल करके इसको अगर देखते हो तो यहाँ पर ना के बराबर करंट आता है, मतलब करंट जनरेट ही नहीं होता या फिर थोड़ा बहुत होता है, तो जिससे कि आप बल्ब नहीं जला सकते हो।
ग्लास पर अगर आप। इसको थोड़ा लेकिन
थोड़ा सा और चेक करने के लिए यहाँ पर थोड़ा थोड़ा इसमें और नमक डाल देता हूँ, थोड़ा थोड़ा, ताकि इसमें पावर और शायद आ जाए। तो यहाँ पर आपने देखा मैं थोड़ा थोड़ा और नमक डाल करके और यहाँ पर इन्हीं ब्लेड से यहाँ पर इसको मिला देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने और नमक घोल करके फिर से यहाँ पर multimeter पर चेक करता हूँ, फिर भी यहाँ पर देखो एक भी इसमें पावर नहीं आ रहा, कुछ भी करंट नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर bulb कैसे जल सकता है, मतलब करंट ही नहीं बन रहा तो bulb कैसे जल सकता है। चलो मैं एक बार इसको दोनों वायर को एक ही यहाँ पर ग्लास में डुबो करके देख लेता हूँ, शायद कुछ हो जाए, लेकिन मुझे लगता नहीं है कुछ होने वाला है। तो यहाँ पर देखो मैंने एक ही ग्लास पर दोनों ब्लेड डाल दी हैं और फिर मैं यहाँ पर multimeter से चेक करता हूँ तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो कुछ भी मतलब कुछ भी करंट यहाँ पर नहीं जनरेट हो रहा, तो bulb कैसे जलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपने देखा तो बहुत सारे वीडियोज़ बने होते हैं, तो मैं सबसे पहले तो उनको रियलिटी बता देता हूँ कि वो आपका जो कटोरी वगैरह यूज करते हैं तो स्टील का कटोरी वगैरह यूज करते हैं तो उसमें नीचे से कहीं ना कहीं वो करंट का जुगाड़ लगा लेते हैं और आपको bulb लगा कर दिखा देते हैं और आपको पता भी नहीं चलता, कुछ ना कुछ ऐसा कनेक्शन कर लेते हैं। इसलिए यहाँ पर मैंने कांच का ग्लास लिया हुआ था ताकि आपको इस अच्छे से कन्फर्म हो सके। तो यहाँ पर आपने देखा कि बिल्कुल भी वर्क नहीं करता। तो इस तरह का अगर आप कोई वीडियोस देखें तो आप ऐसा मतलब समझ सकते हैं कि आपका कैसा उसमें किया गया है। आप आसानी से दिमाग लगा सकते हो कि कहीं ना कहीं से उसने करंट दिया हुआ है। अगर आप अच्छे से उसका यूट्यूब पर ऐसे ही वीडियोज़ बने होते हैं तो उनकी मैं यहाँ पर पूरी सच्चाई भी बताने की कोशिश करता हूँ।
आपको चेक कर।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलो फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो पर कुछ अगले experiment के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।